नमस्कार दोस्तों, CSC VLE HELP में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में बात करने वाला हूं, मैं बताने वाला हूं आपको Digitalindia4all portal के बारे में। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे क्या है Digitalindia4all portal, कौन कौन सी इसमें सर्विसेज हैं, कितना मिलेगा आपको इसमें कमीशन और कितनी लगेगी आईडी कॉस्टिंग, सारी चीज़ें एक एक करके इन डिटेल्स में। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले बता दो, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इस रेड बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इस बेल के आइकन को भी दबा दे ताकि मैं जो वीडियो लाऊं उनका नोटिफिकेशन जाता रहे सीधे आप तक। तो अब चलिए बात कर लेते हैं हम Digitalindia4all portal के बारे में। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कौन कौन से इसमें सर्विसेज हैं। तो इसमें है AEPS और DMT की सर्विस, यानी डोमेस्टिक मनी ट्रांसफ़र की सर्विस, रिचार्ज और बिल पेमेंट की सर्विस है, पैन कार्ड की सर्विस है जो कि NSDL और UTI दोनों ही माध्यम से यहाँ पे अवेलेबल है। चाहे तो आप NSDL का यूज़ करें, चाहे तो आप UTI का यूज़ करें। इलेक्ट्रिसिटी बिल पेमेंट की सर्विस है, इंश्योरेंस की सर्विस है और साथ ही साथ अकाउंट ओपनिंग यानी zero balance digital account opening की भी सर्विस यहाँ पे अवेलेबल है। ठीक है, कमीशन की हम बात करें तो यहाँ पे AEPS में कमीशन मिलेगा पाँच सौ रुपये से तीन हज़ार रुपये तक ट्रांजेक्शन पे पॉइंट थ्री जीरो परसेंट का। ठीक है, तीन हज़ार से एक से लेके पाँच हज़ार तक के ट्रांजेक्शन पे बारह रुपये का कमीशन है। पाँच हज़ार एक रुपये से लेके दस हज़ार तक के ट्रांजेक्शन पे फ्लैट अट्ठारह रुपये का कमीशन है यहाँ पे AEPS में। ठीक है, और दूसरे कमीशन की हम यहाँ बात करें तो DMT में चार्ज है दस रुपये का, यानी डोमेस्टिक मनी ट्रांसफ़र पे जो भी आप ट्रांजेक्शन करेंगे, मनी ट्रांसफ़र करेंगे, उस पर दस रुपये का आपको चार्ज देना होगा। अकाउंट ओपनिंग पे यहाँ पे कमीशन है चालीस रुपये, यानी जीरो बैलेंस डिजिटल अकाउंट आप ओपन करेंगे वहाँ पे आपको कमीशन मिलेगा चालीस रुपये। रिचार्ज पे इनका three percent to seven percent का कमीशन है जो कि डिपेंड करता है operator to operator, amount to amount. Electricity bill payment पे वन परसेंट का कमीशन है। टू व्हीलर या फोर व्हीलर इंश्योरेंस पे यहाँ पे दस परसेंट से लेकर बीस परसेंट तक का कमीशन है जो कि डिपेंड करेगा कंपनी टू कंपनी और फर्स्ट पार्टी है कि थर्ड पार्टी है इसके ऊपर डिपेंड करेगा। ठीक है, और डैशबोर्ड की हम बात करें तो लॉगिन करने के बाद कुछ ऐसा दिखेगा आपको इनका डैशबोर्ड। सबसे पहले ऊपर कंपनी की जो भी न्यूज़ है, जो भी अपडेट है वो यहाँ पे ऊपर इसको दिख जाएंगी आपको। उसके नीचे आपको वैलेट की डिटेल्स मिल जाएगी, जहाँ पे मेन वैलेट और AEPS wallet दोनों में कितना बैलेंस है आपको यहाँ पे दिख जाएगा। थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे जाने पे आपको सर्विस की टैब मिल जाएगी, जहाँ पे जो भी इनकी सर्विस है सारी सर्विस एक एक करके ऊपर आपको दिख जाएंगी। जिस सर्विस का आपको यूज़ करना है उस पर क्लिक करके डायरेक्टली आप उस सर्विस पे जा सकते हैं, जाके उस सर्विस के काम कर सकते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में इनकी मेनू मिल जाएगी, जहाँ पे डिटेलिंग, डिटेल मेनू की हुई है और जहाँ से आप बैंकिंग की सर्विस का लाभ ले सकते हैं। उसके नीचे है बिल पेमेंट की सर्विस, उसके नीचे है यूटिलिटी और रिचार्ज की सर्विस, उसके नीचे है पैन कार्ड की सर्विस, फिर है इंश्योरेंस की, पेमेंट की, ट्रांजैक्शन की, सपोर्ट टिकट, जहाँ पे आप टिकट वगैरह रेस करेंगे अपने जो भी प्रॉब्लम हो रही है उसके लिए सपोर्ट में टिकट डालेंगे। उसके नीचे है लोड बैलेंस वैलेट, यहाँ पे वैलेट में बैलेंस लोड करेंगे। उसके नीचे है अकाउंट स्टेटमेंट, सेटिंग्स और लॉग आउट। तो ओवरऑल यही है इनका डैशबोर्ड। और कॉस्टिंग की हम बात करें तो यहाँ पे रिटेलर आईडी कॉस्टिंग है नौ सौ निन्यानवे रुपये, यानी ट्रिपल नाइन। ठीक है, और ये फिलहाल इनका लिमिटेड पीरियड ऑफर चल रहा है, जिस ऑफर के तहत ये अभी आईडी आपको प्रोवाइड कर रहे हैं सात सौ पचास रुपये में। ठीक है, और कॉन्टैक्ट डिटेल्स की बात करें तो हम यहाँ पे स्क्रीन पे आपको नंबर दिख रहा होगा। इससे ज़्यादा अगर कुछ जानना चाहते हैं, आप कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ समझना चाहते हैं तो इन नंबर पे दिए गए नंबर पे आप बात करके जान सकते हैं, पूछ सकते हैं, समझ सकते हैं, फिर आपको जमता है तो आप ये पोर्टल ले सकते हैं। दोस्तों ये रहा मेरा एक छोटा सा video digital India for all portal के ऊपर। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा तो प्लीज़ से लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक के लिए have nice day. जय हिंद, जय भारत।